जोहार, मैं मनीष कुमार, आपका अपना युवा साथी। आज इस वक्त मैं खड़ा हूँ बानो प्रखंड के काफ़ी सुंदर और एक पर्यटन स्थल, जो पर्यटन स्थल घोषित तो नहीं हुआ है लेकिन वाकई बहुत खूबसूरत जगह है। दोनों ओर हरे हरे जंगल है, बीच में नदी है और एक बड़ा सा पुल। ये जगह है हुरपी, हाटिंगोड़े पड़ता है, सावबेड़ा पंचायत, बानो प्रखंड का। काफ़ी अद्भुत और सुंदर जगह है, लेकिन मैं इस जगह की खूबसूरती के बारे में आज आपसे बात करने के लिए ये वीडियो नहीं बना रहा हूँ। पिछले शनिवार हमारे क्षेत्र के गेनमेर, साहुबेड़ा और रायकेरा पंचायत, साथ ही जमते पंचायत, हुरदाबाद डांड में काफ़ी भीषण आंधी आई थी। इस आंधी में लगभग हमारे क्षेत्र के 20 से 30 घर के एल्बेस्टर्स छत उजड़ चुके हैं। इतने सारे पेड़ गिरे हैं जिनसे जनजीवन अस्त व्यस्त हो चुका है। बहुत सारे ऐसे आदिवासी भाई हैं जिनका घर का छत ही गायब हो गया है, उसके घर में पेड़ गिर गया है या उस छत को हवा ने उड़ा लिया है। चलिए, तो दुख भरी खबर है, लेकिन जनता के द्वारा जो चुने हुए प्रतिनिधि हैं, चाहे वो हमारे क्षेत्र के विधायक हो, जिला परिषद हो या मुखिया हो, उन्होंने ना ही उसका जायज़ा लिया, ना ही अभी तक किसी प्रकार का उनको सरकारी मदद मिला है। अब इसमें दोष किसका है? दोष ना ही जनप्रतिनिधियों का है, ना ही आपका और हमारा। दोष है इस सिस्टम का, जो सिस्टम ऐसा सिस्टम है जिसमें हम सभी सरकार से उम्मीद करते हैं, सरकार को अपना टैक्स देते हैं। सरकार कहती है कि सभी परिवारों को पक्का मकान मिले, सब अच्छे छत पर रहे, लेकिन हमारे क्षेत्र में हमको लगता है जिनके पास पैसा है, जिनका संबंध अधिकारियों से है, उन्हीं को पक्का मकान मिलता है, उन्हीं को आवास योजना का लाभ मिलता है, और जो भी गरीब तबके के लोग हैं उनको शायद इसका लाभ नहीं मिल पाता है। क्योंकि आप जोरपुंडा जाइए, जोरपुंडा में लगभग पाँच घर उजड़ चुके हैं, हुरदा में भी पाँच घर उजड़े हैं। अब वो एल्बेस्टर से बनाते हैं, कच्चे घास फूस के घर बनाते हैं, और सभी घर लगभग इस आंधी में उजड़ चुके हैं। और हमारे क्षेत्र के विधायक श्री कोचे मुंडा जी, न जाने क्या कहें उनको, शायद वो बानो प्रखंड को अपना विधानसभा क्षेत्र मानते ही नहीं हैं, क्योंकि हम ऐसे मतदार में फंसे हुए हैं। ये जो प्रखंड है ये ना ही सिमडेगा विधानसभा में आता है, ना ही कोलेबिरा विधानसभा में आता है। इस प्रखंड का एक अपना ही अलग रवैया है। यह प्रखंड अपने ज़िला से फेंक कर किसी अन्य ज़िला में थोप दिया गया है, जिसके कारण हमारे क्षेत्र के विधायक हमारे क्षेत्र के सुध तक नहीं लेते हैं।
जब चुनाव प्रचार करना हो या फिर जब यहाँ आते हैं तो बड़ी बड़ी डींग हाँक कर चले जाते हैं, लेकिन क्षेत्र के लोगों की समस्या से ना उनका प्रतिनिधि उनको अवगत कराता है, ना उनके जो भी कार्यकर्ता हैं वे अवगत कराते हैं। इससे तो यही साबित होता है कि हमारे क्षेत्र को एक बेगाना सा और एक बेकार सी जगह मानते हैं लोग। अन्यथा जिस प्रकार से आंधी हुई, न्यूज़पेपर्स के माध्यम से सूचना मिली अधिकारियों को, अभी तक कार्रवाई हो जानी चाहिए थी। चलिए इतना ही आज बात करते हैं और धरातल पर जाकर आपको वीडियोस फुटेज के साथ हम अपडेट करेंगे। आप बने रहें हमारे साथ, आप फॉलो कर दें, लाइक करें और इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें। कुछ कड़वी बातें हैं जो मैं कहना चाहता हूं, लेकिन जब तक आप सभी का समर्थन नहीं होगा मैं कह नहीं पाऊँगा। तो उम्मीद करता हूं आप सब अपना समर्थन बनाए रखें ताकि हम अपने क्षेत्र की समस्याओं को, जिनको सूचना पहुंचा नहीं है, उन तक सूचना पहुंचा सके। धन्यवाद। जय हिंद।